आज उन्होंने पाँच चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स यानी कि सीईओस से मुलाकात की और इसके बारे में मैं आज थोड़ी सी इसकी विश्लेषण देना चाहता हूँ। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, इसकी क्या महत्व है, इसके बारे में हम बात कर सकते हैं। पहला शांतनु नारायण जो कि अडोबी के सीईओ हैं। आप आजकल हम हम आजकल ये अडोबी के प्रोडक्ट्स काफ़ी हद तक हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वेबसाइट डेवलपमेंट कर रहे हैं तो आप शायद अडोबी फोटोशॉप यूज़ करते हो या नहीं तो अडोबी ड्रीम वीवर यूज़ करते हो या पीडीएफ तो ज़रूर आप जानते हैं, वो भी अडोबी का प्रोडक्ट है। तो अडोबी जो है एक काफ़ी बड़ी सॉफ्टवेयर पावर हाउस है जिसके साथ मोदी जी ने, शंतनु के साथ मोदी जी ने बात किया। तो मेरा ये मानना है कि अगर अडोबी चाहता है तो काफ़ी हद तक इंडिया की जो वर्कफोर्स है उसका इस्तेमाल कर सकता है। शांतनु वैसे मेरे मित्र हैं, मैं मुझसे एक साल छोटे हैं, जूनियर थे इंजीनियरिंग में जब हम पढ़ रहे थे उस्मानिया में। तो ये हैं एक बहुत ही प्रभावशील युवक थे। इवन इन those days, मैं मैं सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयासी यानी 1982 की बात कर रहा हूँ, जब एशियाड इंडिया में हुआ था, इंडिया ने होस्ट किया था और उस एशियाड में <clears throat> शायद जब शांतनु जी कुछ 17-18 साल के युवक थे, उन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया रेगाटा में। रेगाटा एक सेलिंग की एक इवेंट होती है, उसमें उन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया था। वो सा वो हाँ उसने उन ज़माने में हम क्रिकेट साथ में खेल खेला कर सक खेला करते थे। तो ये काफ़ी स्मार्ट युवा हैं। तो अब इस ये, क्या होगा, किस तरह से वो अपना कंपनी को इंडिया में ले आकर कुछ हेल्प कर सकते हैं, तो वो देखना है। मुझे तो आशा है कि कुछ तो हो जाएगा। और उसके बाद मोदी जी ने विवेक लाल जो कि जनरल एटॉमिक्स के सीईओ हैं उनसे मिला था। अब जनरल एटॉमिक्स जो है ड्रोन्स की मैन्युफैक्चरिंग करता है। उनकी प्रथम या शायद 90% कस्टमर यूएस मिलिट्री है। ये काफ़ी आगे हैं ड्रोन टेक्नोलॉजी में। ये माना जाता है कि इनके पास एक 8 इंच का ड्रोन है, 8 इंच यानी कि पेंसिल की जो जो है ना, हमारी जो पेंसिल होती है वो कुछ 8 इंच की होती है, उतनी ही लंबी। उसके अंदर वो इतना एम्यूनिशन भर सकते हैं कि उसके साथ ही आप फाइटिंग कर सकते हैं। तो जब इतनी मिनिएचराइजेशन इन्होंने की है तो शायद भारत को ड्रोन्स की ज़रूरत है। ड्रोन्स अस्त्र माने जा सकते हैं। ड्रोन्स के साथ आप मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, यानी क्राउड मैनेजमेंट कर सकते हैं। राइट्स के टाइम पर कौन कौन क्या फेंक रहा है ये सब निकाल सकते हैं, या नहीं तो ड्रोन्स को लेकर आप डिलीवरी कर सकते हैं, जैसे कि जिस तरह से अमेज़ॉन करता है, तो ये इसके काफ़ी यूजेस हैं। तो ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी अगर भारत को आएगी तो इससे शायद एक भारत में काफ़ी हद तक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी बन सकते हैं। अब देखना है कि किस तरह का डील बनेगा, अगर बना तो। बट इतना तो अवश्य मैं कहूँगा कि जो ये भारतीय अमेरिकन जो हैं, जिस तरह से मैं हूँ, हमको बहुत ही अपनी जन्मभूमि से एक प्रेम है। तो हम हमेशा यही चाहते हैं कि किसी न किसी तरह हम अपनी जन्मभूमि का मदद करें, क्योंकि जो है हम आज वो जन्मभूमि की वजह से ही हैं। तो देखेंगे क्या होगा। तीसरा सीईओ जो मोदी जी ने मिला था वो है क्वालकॉम के सीईओ। आपको क्वालकॉम शायद आपको डेली आप तो देखते नहीं हैं, लेकिन क्वालकॉम के चिपसेट्स, चिप्स जो हैं वो हैं स्मार्टफोन में, स्मार्टफोन या फीचर फ़ोन जो भी है उसके अंदर बनते हैं, उन्हीं से बनता है। और क्वालकॉम मेरे ख्याल में शायद नंबर वन या नंबर टू चिपसेट मेकर है और इन ये बहुत ही अच्छा चिपसेट्स बनाते हैं 5G के लिए, 4G के लिए, LTE के लिए, किसी भी चीज़ देखेंगे आप तो यहाँ से काफ़ी टेक्नोलॉजी बनती है, तो उसके बाद जाकर विश्व में फैलती है। तो अगर क्वालकॉम एक डिज़ाइन सेंटर बनाएगा इंडिया में और इंडिया की जो आईटी वर्कफोर्स है उसका अगर वो मदद लेगा और तो इससे काफ़ी अच्छी हाई पेइंग जॉब्स की एक पोटेंशियल बन सकती है। इसकी इसके अलावा 5G technology जिससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ बन सकते हैं, यानी कि वो जो टेक्नोलॉजी है इतनी अच्छी है कि आप पूरी कंट्री को वायर कर सकते हैं। लेकिन 5G के थोड़े अच्छे भी चीज़ें हैं, उसके उससे कुछ बुरे भी काम किए जा सकते हैं, लेकिन हम सिर्फ अच्छा अच्छा ही सोचेंगे तो अच्छा है। तो ये 5G का जो टेक्नोलॉजी है क्वालकॉम दे सकता है भारत को, तो ये इससे काफ़ी फ़ायदा होगा भारत के लिए और भारतीय नागरिकों के लिए। तो इसके बाद उन्होंने एक सीईओ से मिला जो कि फर्स्ट सोलार के हैं। फर्स्ट सोलार जो है सोलर पैनल्स में काफ़ी आगे है और सोलर एनर्जी तो हम सब जानते हैं क्या है, इसकी तो बहुत ही अच्छी यूटिलाइजेशन हो रही है इंडिया में, बल्कि और भी हो सकता है। तो इससे अगर फर्स्ट सोलर अगर इंडिया में आकर एक आर एन डी फैक्ट्री खोलेगा और मैन्युफैक्चरिंग खोलेगा तो भारत को चाइना पर जितना अभी निर्भरता है, क्योंकि चाइना से ही हम पूरे पैनल्स खरीदते हैं, या चाहे भारत हो या अमेरिका हो, पूरे पैनल्स वहीं बनते हैं। तो अगर भारत फर्स्ट सोलर टेक्नोलॉजी को लेकर सोलर पैनल्स वहाँ पर मैन्युफैक्चर करेगा तो कमाल हो जाएगा, क्योंकि भारत के लिए नीड्स भी बहुत हैं और भारत बहुत ही सस्ते में इसको बना सकता है। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो इन सब चीज़ों को भारत को लाने में एक ज़रूरत होती है पैसे वालों की, और वो है श्वार्ट्जमैन जो कि ब्लैकस्टोन के सीईओ हैं, ब्लैकस्टोन वेंचर कंपनी है जो कि नए टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट करता है। तो शायद ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण मीटिंग है। तो हमको देखना होगा आगे चलकर कि किस तरह से भारत इन सीईओ की मदद लेकर अपना एक जॉब सिचुएशन बढ़ाएगा और अपने लोगों की जो लाइफस्टाइल है उसको ऊंचा करेगा। तो हमको देखना है कि किस तरह के इंसेंटिव्स दे देंगे दे, देंगे मोदी जी। अब ये तो पहली ये गेम की पहली ओवर है, अब जाकर देखना होगा, बीस ओवर बाकी हैं और तो देखना होगा किस तरह से बनेगा। लेकिन इतना तो हम कह सकते हैं कि शायद मोदी जी अगर मन लगाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा चीज़ बन सकता है। लेकिन ये जो इम्प्लीमेंटेशन है यहाँ पर ही भारत थोड़ी सी गड़बड़ कर देता है। आपको देखिए बजट में अनाउंस किया गया कि सिंगल पर्सन एनआरआई, जिस जो कि मैं हूँ, मैं भी चाहूँगा तो मैं इंडिया में एक कंपनी खोल सकता हूँ, लेकिन अब मुझे पता चल रहा है कि इसके अभी भी रूल्स फ्रेम नहीं हुए। बजट तो अनाउंस हो चुका फरवरी में, पाँच छः महीने हो चुके हैं। तो ये इस तरह की जो डिले है इसको अवॉइड करना चाहिए। तो ये यहाँ पर ही इंडिया थोड़ी सी आपको कैचअप जल्दी करनी है। तो इस तरह से अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा भारत के लिए उन्नति होगा।